नमस्ते फ्रेंड्स, आप देख ही रहे हैं आज कुछ icecreamrecipe मैं शेयर करूंगी और ये mangoicream withoutmango कैसे सुनने में लग रहा है और बिल्कुल सच में कैसे मैं इसको बनाया है और यही वीडियो में मैं शेयर करूंगी। और ये आइडिया जो जिसने मुझे दिया है, इसीलिए कुकिंग विद इच्छे संयुक्ता मेनी मेनी thanks, क्योंकि मैंगो बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली है मार्केट में, तो सबके लिए आसान नहीं है ख़रीदना। तो विदाउट मैंगो भी mangoicream बन सकता है, बिल्कुल बिल्कुल सही से mangoicream बन सकता है। 500 एम एल दूध मैंने लिया है, जस्ट उसको थोड़ा सा उबालना है और उसी 500 एम एल से मैंने थोड़ा सा एक आधा कप दूध अलग से रख दिया था, ताकि मैं whip cream जब व्हिप करूँगी उसके लिए ज़रूरत होता है, क्योंकि मैंने whip cream powder use किया है। तो अभी मैं ये क्रीम को जो स्वीटेंड है ऑलरेडी, इसमें चीनी ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, व्हिप करूँगी अच्छे से। और ये आप देख सकते हैं थोड़ा सा ही पाउडर था ये अपना आ, मतलब जब व्हिप हो रहा है ना, ये ये डबल हो जाएगा फूल के, तो ये एकदम से हम व्हिप नहीं करेंगे, बीच बीच में इसको रोक देंगे और इसको फ्रिज जो डीप फ्रिज में रख देंगे, थोड़ा ठंडा हो जाएगा। या फिर आप एक काम भी कर सकते हैं, नीचे कोई कंटेनर में, अलग कंटेनर में बर्फ़ डाल के ये कांच का जो बोल है ना उसको उसके ऊपर सेट करके भी आप व्हिप कर सकते हैं, ताकि नीचे का जो जो कांच का जो बोल है उसका नीचे नीच नीच का जो हिस्सा है वह कूल कूल रहेगा, तो व्हिप करने में आसानी होगा। इसमें मैंने दो चम्मच मैंगो custered powder use किया है। दूध में मैंने custered powder डाल दिया, थोड़ा दूध गाढ़ा भी बन जाएगा। तो मेरा जो आइसक्रीम है ना उसके लिए थोड़ा सा दूध को गाढ़ा बनाना है, तो थोड़ा सा ही बनाऊंगी, बिल्कुल कस्टर्ड जैसा कंसिस्टेंसी नहीं बनाना है फ्रेंड्स। तो अभी मैं थोड़ा चला के, और देखिए एक चीज़ और भी है, हम mangoicream में जो डार्क एक कलर होता है ना, वो कलर भी इससे आएगा। मैं तो कुछ इसमें आर्ट अलग सा कलर ऐड नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मेरे घर में बच्चों के लिए ही मैंने ये बनाया था, तो मुझे पसंद नहीं है जब घर ही में बनाएंगे तो उसमें कुछ अलग सा कलर नहीं डालना है। तो मैंने बस ओनली custered powder का ही यूज़ किया है, ताकि इसी में जो कलर है उसी वही मैं आइसक्रीम में आ जाए। और ये है आम पापड़, जिसको बोलते हैं मैंगो।
तो इसको मैंने ठंडा वाला जो कस्टर्ड मिल्क है ना, उस पर भिगो के रख दिया था ताकि ये अच्छे से घुल जाए, मिल जाए। और उसके बाद इसको मैं अभी इसको मिक्स करूँगी। मिक्स करने के बाद जो whip cream मैंने फ्रीजर में रख दिया है ठंडा होने के लिए, उसके साथ ये कस्टर्ड वाला दूध को धीरे धीरे ऐड करके ना फिर से मुझे बीट करना है, ताकि देखिए पूरा जो कलर है ना वाइटिश वो पूरा चेंज होने लगेगा, येलो येलो होने लगेगा। और ये जो टेस्ट है ना आम वाला अपने आप ही आने लगेगा, बिकॉज़ वो जो आम पापड़ मैंने दूध में डाल के रखा था, तैयार करके रखा था, उसी से मैंगो का टेस्ट बिल्कुल ऐसा ही आएगा। तो जब mangoicream खाने को मन करे कभी भी किसी भी सीज़न में ना, तो आप ऐसे बिल्कुल बना सकते हैं, एकदम अच्छा वाला mangoicream बनके तैयार हो जाएगा। और जिनके पास बीटिंग मशीन नहीं है तो वो whip cream यूज़ मतलब whip cream को बीट करने के लिए आ, तो ये थोड़ा सा मुश्किल है। तो आपको मशीन, ये जो बीट मशीन है ना मैं यूज़ कर रही हूँ, ये रहना बहुत ज़रूरी है। देख सकते हैं थोड़ा सा ही मैंने एक छो, छोटा कप का हाफ कप मैंने ड्राई whip cream powder लिया था, वो फूल के ना डबल डबल हो गया है, बहुत सारा क्वांटिटी का हो गया है अभी। और चीनी मैंने कस्टर्ड बनाते हुए ऐड नहीं किया था, तो इसीलिए मुझे थोड़ा सा दो दो तीन चम्मच sugar powder मैं ऐड कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से चीनी ऐड करना, क्योंकि चीनी कम या ज़्यादा हम जितना पसंद करते हैं उतना ही हमें ऐड करना चाहिए, तो उसका कोई मेजरमेंट मैं नहीं बोलूँगी। और एक और बात है, वो जो है इसमें मैं क्योंकि कोई ड्राई फ्रूट्स ऐड नहीं करूँगी, क्योंकि ये जो आइसक्रीम है इसमें मैंगो वाला ही फ्लेवर आना चाहिए। आप इसमें वो जो आम पापड़ मैंने यूज़ किया है उसका स्लाइसेस भी डाल सकते हैं, वो जब मुंह में आएगा बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो मेरे पास जितना था मैंने पूरा आइसक्रीम बनाने बनाने में ही लगा दिया आम पापड़ का, तो मेरे पास एक्स्ट्रा नहीं है। तो मैंने इस, इसके सिवा जो रेड चेरी है ना वो यूज़ किया है थोड़ा डेकोरेशन के लिए। आप वो स्किप भी कर सकते हैं, आप नहीं चाहो तो वो कुछ और भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं जो आपको अच्छा लगे।
और व्हीप करते हुए हमें याद रखना है कि हमेशा जो बोल है ना जिसमें व्हीप कर रहे हैं वो नीचे का हिस्सा ठंडा रहे तो क्रीम ज़्यादा जल्दी गाढ़ा होने लगेगा, ये ज़्यादा जल्दी कंप्लीट होगा ये स्टेप। अभी मैं इसको ना ओवरनाइट फ्रीजर में रखूँगी एकदम जमने के लिए। और क्रीम बहुत ही गाढ़ा और बहुत ही अभी बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो आइसक्रीम स्टिक, ये कॉफ़ी जो use and throw coffee cup है ना कागज़ का, वही मैं यूज़ करूँगी और उसमें आइसक्रीम स्टिक डाल दूँगी। तो ये एक टाइप का हो गया। और ये देखिए ये छोटा-छोटा मेरे पास है तो इसमें मैंने डाल दिया है, वो और एक टाइप का हो गया मटका वाला। और ये देखिए ओवरनाइट जमने के बाद ना ये है इसका आ, कैसे लुक आया है, पूरा हार्ड हो गया है जम के। तो मैंने बाउल को ना थोड़ा कुछ सेकंड आगे मतलब पहले निकाल के रखा था ताकि थोड़ा सा मैं निकालने में, आइसक्रीम निकालने में आसानी हो। और मैं आपको दिखा रही हूँ ये आइसक्रीम जो है ये बहुत ही टेस्टी बनता है, बिल्कुल मैंगो वाला ही फ्लेवर। और इसमें कोई मैंने कलर नहीं यूज़ किया है, इसीलिए इसका कलर थोड़ा सा लाइट लुक आया है। और फ्लेवर जो है ना बिल्कुल मुंह में आएगा तो आपको लगेगा बिल्कुल एकदम मैंगो वाला ही टेस्ट है। मगर क्योंकि मैंगो बहुत ही कॉस्टली है तो ये बनाना बहुत, मैंगो ख़रीद के करना ना बहुत ही मुश्किल, उतना आसान नहीं है सबके लिए। और ये हर सीज़न में आप वो आम पापड़ ख़रीद के बना सकते हैं, बिल्कुल मैंगो वाला ही टेस्ट आएगा। ये आप देख सकते हैं सब आइसक्रीम मेरा जो मैंने रखा था फ्रिज में सभी तैयार हो चुके हैं और मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद आया। आशा करते हैं अगर आप बनाएंगे ना आपके घर वाले सभी को पसंद आएंगे। और देखिए ये स्टिक डाला हुआ जो है ना मैं निकाल के इसको प्लेट में रख दिया है, बिल्कुल ऐसे एकदम सही से जम गया है बर्फ़ जो आइसक्रीम। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।